हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। फरवरी 2022 से रशिया और यूक्रेन वॉर में आते हैं और इस वॉर के शुरू होते ही भारत रशिया से सस्ते ऑयल परचेस करना शुरू करता है। लगभग रशिया के ऊपर 500 से भी अधिक अलग अलग टाइप के सैंक्शंस को लगाया गया है यूएस और कुछ Western कंट्रीज के द्वारा। यहाँ पे कुछ ऐसे Western कंट्रीज हैं जो खुले तौर पर रशिया को अपोज और यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं। उसमें जर्मनी है, यूके है, कनाडा है, यूएस है, जो कि ट्रेडिशनली रशिया के खिलाफ ही रहते हैं। इसी बीच भारत लगभग कॉन्टिन्यूअसली रशिया से ऑयल परचेस करता रहा और कितने बार ऐसा हुआ कि भारत रशिया का नंबर वन ऑयल बायर हो गया। लेकिन अब ऐसा रिपोर्ट आ रहा है जहां पे इनडायरेक्ट तरीके से यूएस और कुछ Western कंट्रीज वैसे देशों को इनडायरेक्ट तरीके से प्रेशराइज कर रहे हैं जो ऑयल परचेस कर रहा है। दो देश सबसे बढ़ चढ़कर Russian oil को परचेस कर रहे हैं, उसमें से एक चाइना है और दूसरा भारत। द इंडियन एक्सप्रेस में एक रिपोर्ट आया है जिसके तहत या जिसको आप पढ़ेंगे तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि कुछ ऑयल रिफाइनरीज Russian oil को परचेस करने से बच रहे हैं और उसके पीछे का जो वजह है वो है प्रतिबंध यानी सैंक्शंस। आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे कि लेटेस्ट हमारे पास और क्या जानकारी है इसके रिगार्डिंग। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। इसके पहले कि हम कुछ और जानें Russian oil के बारे में, थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि किस तरीके से Western कंट्रीज हिपोक्रेट हैं। कहने का मतलब है कि Western कंट्रीज हर वो काम करना पसंद करते हैं जिस काम से उनको बेनिफिट पहुंचता है। अब ट्रेडिशनली एक नॉर्मल आदमी को क्या पता है कि व्लादिमीर पुतिन या रशिया एक एग्रेसर है जिसने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया, और अटैक या वॉर कहीं पे भी हो तो कॉमन सिविलियंस की उसमें जान जाती है। इसी बीच वैसे रशियंस जो मिलेनियर है, बिलेनियर हैं, जो ओलिगार्क हैं, उनका जो ब्लैक मनी कह ले या उनके पास जो अत्यधिक पैसा है, उन सब पैसों का जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी है वो है दुबई, यूके, सऊदी अरेबिया। क्योंकि वॉर के सिचुएशन में देश को पैसे चाहिए होते हैं तो कहीं ना कहीं जो रशियन ओलिगार्क्स थे या बिजनेसमैन थे उनको अपने पैसे को वैसे देश में भेजना था जिस देश में उनका पैसा सुरक्षित रहे। और ये बहुत ही लेटेस्ट आर्टिकल है जिसको कि कोई भी जाके सिंपली वेरीफाई कर सकता है, पढ़ सकता है। तो एक तरफ तो Western कंट्रीज ये कहते हैं कि रशिया को या Russian oil हमें परचेज नहीं करना चाहिए, खास करके चाइना और इंडिया को टारगेट किया जाता है। वहीं वहां के जो बिजनेसमैन हैं अगर वो अपने पैसे को कहीं और इन्वेस्ट करते हैं, खास करके Western कंट्रीज में या वैसे देश में जिनका रिलेशन इन देशों के साथ अच्छा है, तो वो पैसा फिर जायज हो जाता है। यानी कि ब्लैक मनी तुरंत कन्वर्ट हो जाता है व्हाइट मनी में अगर इन्वेस्टमेंट आपके फेवरेबल देश में हो रहा है तो। अब हम बात करने वाले हैं अपने टॉपिक पे, जहां पे हम ये जानेंगे कि किस तरीके से वैसे देशों को टारगेट किया जा रहा है जो रशिया से डिस्काउंटेड प्राइस पे ऑयल परचेस कर रहे हैं। इसके पहले कि मैं एक बात बता दूं कि जो शिपिंग इंडस्ट्री है या जो शिपिंग बिजनेस है ये काफी कॉम्प्लिकेटेड है और हम ये कह सकते हैं कि इसको जानबूझकर कॉम्प्लिकेटेड बनाया गया है। बहुत सारे कंपनीज वैसे देशों में अपने आप को रजिस्टर करके रखे हैं जहां पे नियम कानून काफी नॉर्मल है और जहाँ पे इतना वेरिफिकेशन या इतना डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायर्ड नहीं होता है। तो इसलिए ये एग्जैक्ट मालूम कर पाना कि ये जो कार्गो शिप है ये किस कंट्री को बिलोंग करते हैं, कभी जो फ्लैग लगा होता है वो किसी और देश का होता है, रजिस्टर्ड किसी और देश में होता है और उसके बाद उसका ओनर जो होता है वो किसी और नेशनैलिटी का होता है। सो लगभग हम कह सकते हैं कि कुछ दो सालों से भारत रशिया से अच्छे खासे डिस्काउंटेड प्राइस पे ऑयल परचेस कर रहा था और हम लगभग खुले मंचों से हम रशिया और भारत का जो बिजनेस है इसको हम सपोर्ट भी कर रहे थे। और हम क्यों ना करें, अगर कोई भी आपको कोई चीज डिस्काउंटेड प्राइस पे देगा तो वो डिस्काउंटेड प्राइस कौन पसंद नहीं करेगा। और जो पैसे बच रहे थे ऑयल परचेज के टाइम में, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास एक एडवांटेज था कि उस पैसे को हम किसी और चीज में इन्वेस्ट करें। अब क्योंकि अगर किसी भी देश को आपको कमजोर करना है तो उसका जो बिजनेस होता है आप उसको तोड़ दीजिए तो वो देश ऑटोमेटिकली कमजोर हो जाता है। तो यूएस और इनके जो अलाइज कंट्रीज हैं, कनाडा, यूके, जर्मनी, इनको लगता था कि अगर किसी भी तरीके से Russian oil के ऊपर सैंक्शन लगा दिया जाएगा तो रशिया का जो बिजनेस है, जो इनका इकोनॉमी है, वो कोलैप्स कर जाएगा और as a result Vladimir Putin घुटने टेक देंगे यूक्रेन के सामने। इसी में 2022 के नवंबर दिसंबर में क्या होता है कि G7 कंट्रीज एक आइडिया के साथ आते हैं, जो आइडिया ये था कि कोई भी देश क्रूड ऑयल को 60 डॉलर पर बैरल के नीचे नहीं खरीदेगा। अब इसका साफ मतलब ये होता है कि जो रशिया तेल बेच रहा था वो 60 डॉलर पर बैरल से कम में बेच रहा था, क्योंकि G7 कंट्रीज या यूं हम समझ ले कि यूके, जर्मनी, ये सब कुछ डोमिनेटिंग फोर्स हैं, तो इसलिए ये लोग अपने हिसाब से एक नियम कानून बना के लेके आ जाते हैं। उसके बाद रशिया का जो सबसे बड़ा क्रूड ऑयल सप्लाई करने वाला कार्गो है उसका नाम है Sovcomflot. इसके अलावा और भी शिपिंग कंपनीज थे जो कि डायरेक्टली रिलेटेड थे या किसी भी तरीके से वो रशिया से कनेक्टेड थे, उनके ऊपर भी सैंक्शन लगाया गया। अब क्योंकि भारत जब से वॉर शुरू हुआ तब से हमारा ये एफर्ट था कि किसी भी तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज और रशिया के बीच में बैलेंस को मेंटेन किया जाए, हम रशिया या वेस्टर्न कंट्रीज के साथ भी हमारा रिलेशन हैम्पर ना हो और साथ में रशिया जो हमारा ट्रेडिशनल अलाय है इसको भी हम नाराज ना करें और साथ में डिस्काउंटेड प्राइस पे हम ऑयल परचेस करते रहें। लेकिन अब ऐसा देखा जा रहा है कि जो भारत के ऑयल रिफाइनरीज हैं वो रशिया से ऑयल परचेज नहीं करना चाह रहे हैं, या यूं कह ले कि डायरेक्ट तरीके से हम उनसे ऑयल परचेज नहीं करना चाह रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत अपफ्रंट होके ये क्लेम नहीं करना चाहते हैं कि हम रशिया से ऑयल परचेज करेंगे, आप क्या करना है आपको आप कर लो। अब क्योंकि इसके बारे में अब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया गया है, लेकिन एक चीज जो हमें समझ में आ सकता है वो ये है कि कहीं ना कहीं जो Russian oil का इंपोर्ट था वो घटने वाला है। जब से रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू होता है तब से लेके बहुत सारे ऐसे अप एंड डाउन सिचुएशन आए जहां पे कितनी बार ऐसा लगा कि यूक्रेन को अपर हैंड है और कितनी बार ऐसा भी लगा कि रशिया को अपर हैंड है। लेकिन एक चीज शायद किसी ने ये उम्मीद नहीं किया था कि रशिया और यूक्रेन के वॉर लगभग दो साल से अधिक चल जाएंगे। इनफैक्ट दो साल खत्म होकर हम तीसरे साल में हैं, जहां पे वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस के द्वारा बढ़ चढ़कर सपोर्ट किया गया यूक्रेन को और ये सब देश अपने सपोर्ट को यूक्रेन को जस्टिफाई भी किए। लेकिन क्योंकि रशिया ने भी बहुत सारे रॉकेट्स दागे यूक्रेन के एरियाज में। तो इससे क्या हुआ कि यूक्रेन का जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो तबाह बर्बाद हुआ और क्योंकि कहीं ना कहीं यूक्रेन के पास भी जो आर्म्स एमुनेशन आर्सेनल्स है ये भी सप्लाइड बाय Western कंट्रीज है, तो इनके पास भी काफी अच्छे क्वालिटी के हैं। तो एज ए रिजल्ट ये देखा गया कि बहुत बार Russian oil रिफाइनरीज पे अटैक किया गया। एज ए रिजल्ट क्या होता है कि वो रिफाइनरी पूरा का पूरा तबाह बर्बाद हो गया, जिससे कि रशिया ऑयल एक्सपोर्ट नहीं कर पाया या उसे बहुत नुकसान हुआ। लेकिन क्या होता है ना कि हर सेक्टर में, हर बिजनेस में कहीं ना कहीं कुछ उसके लूप होल्स होते हैं। तो यहाँ पे जो लूप होल्स हमें मालूम पड़ा है वो ये है कि भले भारत रशिया से ऑयल परचेज डायरेक्टली ना करे, लेकिन किसी भी तरीके से हम अरेंजमेंट कर सकते हैं जहां पे रशिया वैसे देश को या वैसे शिपिंग कंपनीज को अपना ऑयल दें जो कि सैंक्शन नहीं है, और फिर उस कंपनी से भारत ऑयल देश में इंपोर्ट कर ले। अब इस पूरे आर्टिकल को पढ़ के एक चीज जो कह सकते हैं कि कॉमन आदमी को शायद नहीं मालूम होगा वो ये था कि जब भारत रशिया से, यानी आज भी हम ऑयल परचेस कर रहे हैं, और खास करके जब से रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हुआ तब से जो रशियन ओन्ड शिपिंग कंपनी है वो रशिया से लेके भारत ऑल टुगेदर उनके ही कार्गो में ऑयल आता है और वो भारत के पोर्ट पे डिलीवर करते हैं। कहने का मतलब है कि भारत का यहाँ पे कहीं पे कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। जो oil tankers या ऑयल कार्गो होते हैं वो रशिया के ही होते हैं और Russia directly all together Russia से भारत वो जो भी डिजायर्ड पोर्ट है वहां पे लाके वो ड्रॉप कर देते हैं। लेकिन इसी बीच चाइना रशिया से या ईरान से या बहुत हद तक इराक से भी ऑयल परचेस कर रहा है और बहुत ही खुले तौर पे वो परचेस कर रहा है और इनफैक्ट चाइना को यूएस या कनाडा ज्यादा प्रेशराइज भी नहीं कर रहा है। इसके पीछे का हम कह सकते हैं कि जो एक बहुत बड़ा वजह है वो ये है कि चाइना के द्वारा एक्सपोर्टेड गुड्स के ऊपर बहुत बड़ा डिपेंडेंसी है यूएस का, कनाडा का या हम कह ले ऑल टुगेदर Western कंट्रीज का। तो इस चीज से हमें एक चीज तो बहुत ही साफ मालूम पड़ता है कि जब तक किसी भी देश, जब तक भारत के ऊपर दुनिया डिपेंडेंट नहीं होगा तब तक हमें सैंक्शंस का या बहुत हद तक Western कंट्रीज का या यूएस का जो मोनोपोली है उसे जाने अनजाने में एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। क्योंकि चाइना या नॉर्थ कोरिया इनको ज्यादा फर्क पड़ता नहीं है यूएस या Western कंट्रीज का सैंक्शन से। तो इसमें एक चीज देखा गया है कि बहुत सारे ऐसे कार्गो कंपनीज हैं जो रजिस्टर्ड किसी और देश के नाम पे हैं और वो सैंक्शनड भी नहीं है। तो वो लोग क्या कर रहे हैं, किसी भी तरीके से वो Russian oil को परचेस कर रहे हैं और जिस देश को जाना है या जो भी देश इंटरेस्टेड है या जिनके बीच में भी अग्रीमेंट हो रखा है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, उनको जाके वो ऑयल डिलीवर कर देते हैं। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डायरेक्ट तरीके से यूएस को या किसी और Western कंट्रीज को ये नहीं कहना चाहते हैं कि हम Russian oil परचेस करते रहेंगे, तुम्हें जो करना है वो कर लो। लेकिन इस बीच हमें ये भी मालूम पड़ता है कि बहुत सारे और भी अलग मेथड्स है जहां से कि हम Russian oil को परचेस कर सकते हैं या यूं कह ले कि हम इनडायरेक्ट तरीके से Russian oil हम परचेस कर सकते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.